आज हम ऐसी हिरोईन की बात करेंगे जिनकी एक फिल्म को भारत की ट्रेड मार्ग फिल्म कहा जाने लगा ऐसी एक्ट्रिस जिन्होंने चालीज के दर्शक में अपने बहतरीन अभिने से दर्शकों की दिलों पर अपनी अलग छाप छोड़ी वे एक ऐसी महिला थी जिनकी आक्टिंग बाकी अभिनेत्रियों से अलग होती थी जी हाँ वो अभिनेत्री हैं सर्दार अक्तर आच साल से मिन सब के लिए बोज बनी हुई है ना जानी इश्वर कर मुझे इस दुनिया से उठाएंगे मशूर फिल्मकार महबूब खान की दूसरी पतनी और मदर इंडिया फिल्म में बच्पन वाले बिर्जू का किरदार निभाने वाले साजित खान की सौते लीमा साजित खान और सरदार अक्तर का जिक्र एक साथ होना इसी लिए जरूरी है क्योंकि महबूब खान की मृत्यू के बाद प्रॉपर्टी के लिए परिवार में तनाव बढ़ने लगा इस बीच सरदार अक्तर ने समशदारी का कदम उठाते हुए साजित खान को लेकर निव यॉक आ गई कुछ लोगों का इतिहास नहीं होता वे खुद इतिहास के एक अंश होते हैं भारतिय सिनेमा के इतिहास में सरदार अक्तर भी एक अंश है जिनका इतिहास कोई नहीं जानता यहां तक खुद साजित खान भी अपनी मा के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं दे सकते सरदार अक्तर का जन एक मुसलिम परिवार में साल 1915 में अविभाजित भारत के लाहौर में हुआ था उनके फिल्मोग्रफी पर नजर डाली जाए तो पता चलेगा कि उन्होंने 17 साल के उम्र में ईद का चान्द इस फिल्म में पहली बार अभिने किया होगा पर असल में उनका रिष्टा थियेटर से जुड़ा हुआ है फिल्मों में एंट्री लेने से पहले वो मदन थियेटर कंपनी की पर्मनेंट कलाकार थी ये जो मदन थियेटर है इनका अपना एतिहास है आपको जानकर हैरानी होगी मदन थियेटर 20 और 30 के जमाने का सबसे मशूर स्टेज थियेटर हुआ करता था वे भारत के अलग-अलग शेहरों में स्टेज शो आयोजित किया करते थे इस लिए इस थियेटर के कलाकारों को भी अलग-अलग शेहरों की दर्शन होते थे सरदार अक्तर को भी अलग-अलग शेहर देखने का मौका मिलता इस तरह से उनका मुंबई आना हुआ मुंबई में होने वाले एक शो में उस जमाने के मशूर फिल्मकार आनन्द प्रसाद कपूर भी दर्शकों के बीच पैठे थे शो के बीच में आनन्द प्रसाद कपूर को सर्दार अक्तर की कलाकारी पसंद आई और उन्हें अपनी कम्पनी में आने का प्रस्ताव भेजा तो इस तरह से सरदार अक्तर को फिल्मों में काम करने का मौका मिला उस वक्त कलाकारों को स्टूडियो के साथ कॉन्ट्राक्ट पर काम करना पड़ता था किसी दूसरे स्टूडियो के लिए काम करने की अनुमती नहीं मिलती थी अपने शुरुवाती समय में सरदार अक्तर को भी सरोज मूवी टोन नामक स्टूडियो के साथ कॉन्ट्राक करना पड़ा 40 के दशक में सरदार अक्तर चरित्र अभिने करने लगी और औरत फिल्म के कारण उनकी इमेज भोली भाली महिला जैसी बन चुकी थी पर उन्होंने 30 से भी अधिक फिल्में स्टंट अक्ट्रिस के रूप में दी थी एक स्टंट अक्ट्रिस से कारेक्टर अक्ट्रिस बनने के पीछे भी एक कहानी है उनके करियर को फिल्मकार सोहरा मोदी के कारण उचाल मिली 1932 से लेकर 1938 तक विभिन्न प्रकार के किरदार निभाने के बाद भी उन्हें वो पहचान नहीं मिली जितनी बाकी अभीनीत्रियों को मिली सोलोचना उर्फ रूबी मायर जैसी अंगिनत कलाकारों पर हमने विडियो बनाई है जी सरदार अक्तर के जमाने की समकाले नभीनीत्रियां थी वे सभी अपने अपने हिसाब से बड़े कलाकार थे पर सरदार अक्तर प्रसिद्धी के मामले में उनसे छोटी थी पर सोहराब मोदी ने उनका समय बदल दिया जी हाँ भारतिय फिल्म इतिहास की गिने चुने बड़ी फिल्मों में पुकार फिल्म भी आती है 1949 में रिलीज हुई इस फिल्म ने चारों तरफ तहल का मचा दिया शायद वो उस जमाने की पहली मेगाहेट फिल्म थी नसीम बानो और चंद्रमोहन जैसे जबरदस्त कलाकारों से सजी इस फिल्म में सरदार अक्तर ने धोबन का किरदार निभाया था इस फिल्म के कारण सरदार अक्तर की ना सिर्फ इमेज बदल गई बलकि आगे चलकर उन्हें इसी प्रकार के किरदार भी मिले इसके फल स्वरूप महबूब खान ने उन्हें अपनी आगामी फिल्म औरत में साइन कर लिया महबूब खान और सरदार अक्तर की पहली मनाकात 1935 के जमाने में हुई थी वे उन्हें अपनी दूसरी फिल्म मनमोहन में कास्ट करना चाहते थे पर सरदार अक्तर किसी दूसरे स्टूडियो के कांट्राक्ट में थी इसलिए उन्होंने महबूब खान को मनां कर दिया औरत फिल्म रिलीज होते ही पुकार फिल्म से भी अधिक पहमाने पर हिट हुई आज के दौर में ये दोनों फिल्में क्लासिक एरा की बहतरीन फिल्मों में शुमार है इस फिल्म के शूर्टिंग के दौरान दोनों में प्यार हुआ और 1942 में सरदार अक्तर और महबूब खान ने शादी कर ली महबूब खान के लिए दूसरी एहम बात ये भी थी कि उनके अजीज दोस्त एर करदार उनके रिष्टेदार बन गए क्योंकि सरदार अक्तर की बहन बहार एर करदार की दूसरी बीवी थी औरत फिल्म के लिए सरदार अक्तर की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है ना सिर्फ सरदार अक्तर बलकि सभी कलाकारों ने बहतरी न भिने किया था कनहया लाल लाला के किरदार में थे तो बिरजू का किरदार याकुब ने निवाया था औरत के बाद उनकी दूसरी फिल्म अली बाबा उसी साल रिलीज हुई पर बॉक्स ओफिस में उसने कोई बड़ा कारणामा किया नहीं शादी के बाद सरदार अक्तर ने फिल्मों में काम करना बंद कर दिया पर वो अपने पती को कास्टिंग और स्क्रिप्टिंग में हमेशा मदद करती थी शादी के बाद रिलीज हुई राहत और फैशन उनकी आखरी फिल्म थी यहाँ एक और बात बताना चाहूंगी भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद बहुत सारे मुस्लिम कलाकारों ने पाकिस्तान जाने का फैसला लिया ए आर करदार समेत महभूब खान भी पाकिस्तान बज गए पर वहां कुछ दिन गुजारने के बाद वे सभी एक साथ भारत लोटाए 1947 के बाद सरदार अक्तर ने फिल्म जगत से पूरी तरह से सन्यास ले लिया पर वे तब भी फिल्म जगत से जुड़ी हुई थी उनकी बदावलत बहुत सारे कलाकारों को फिल्म जगत में काम करने का मौका मिला जिसका जिक्र हम अक्सर करते हैं महभूब खान से सरदार अक्तर को कोई संतान नहीं थी मदर इंडिया फिल्म के निर्मान के वक्त साजित खान नामक एक बाल कलाकार को उन्होंने गोद ले लिया मदर इंडिया में छोटे बिर्जु का किरदार निभाने वाले साजित खान की कहानी भी दिल्चस्प है उनके विडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी साजित खान को सरदार अक्तर ने बहुत प्यार दिया और अच्छी शिक्षा भी दी मदर इंडिया के बाद महभूब खान की सौन अफ इंडिया बहुत बुरी तरह से फ्लॉप हुई असल में मदर इंडिया के बाद महभूब खान की कोई भी फिल्म चली नहीं 1964 में हार्ट अटैक के कारण महभूब खान चल बसे पर पीछे प्रॉपटी को लेकर सवाल भी छोड़ गए महभूब खान का महभूब स्टूडियो में धेर सारे फिल्म में बनती थी इतने बड़े प्रॉपटी के मालिकाना हक के लिए बहुत सारे लोग आगे आए और सरदार अक्तर अपने बेटी साजित खान को लेकर हमेशा के लिए अमेरिका बस गई वहाँ उन्होंने साजित खान को अच्छी शिक्षा दी इसी कारण से गरीमी में पैदा हुए साजित खान हौलिवुड की स्टार कलाकार बन गए सरदार अक्तर भी लंबे अर्शे तक हिंदी फिल्म जगत से दूर रह नहीं पाई और बुढ़ापा चड़ने के बाद भी उन्होंने हिंदी फिल्मों में काम करने का बड़ा फैस्टा लिया बहतरीन कॉमेडियन और डिरेक्टर ओपी रलहन द्वारा बनाई हुई 1971 की सूपर हिट फिल्म हलचल में सरदार अक्तर ने एक बार फिर से अभिने करके दिखाया पर दुर्भाग्य से उनकी सेकेंड इनिंग सफल हो नहीं पाई और 2 अक्टूबर 1986 में दिल का दौरा पढ़ने के कारण उनका दिहान्द हो गया उस वक्त वो नियू यॉक में थी दुर्भाग्य ये भी था कि वो और उनके बेटे साजित खान तब भी केस लड़ रहे थे असल में दो दशक गुजर जाने के बाद भी महभूब स्टूडियो और मुंबई के तीन फ्लाट को असली वारिस मिला नहीं कहा जाता है कि आज भी ये मामला कोट में पेंडिंग है तो मैं थी आपकी अनामिका मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और हमारे चैनल बयोग्रफी और रियल लाइफ स्टॉरीज को सब्सक्राइब करना न भूले नमस्कार